नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Pariksha halt 24/7 पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे अलग अलग राज्यों में तेरह नए राज्यपालों की जो नियुक्ति करी गई है महामहिम राष्ट्रपति Draupadi murmu के द्वारा, और न केवल राज्यपाल बल्कि उस राज्य से संबंधित लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा की सीट, उस राज्य के मुख्यमंत्री, उस राज्य की स्थापना दिवस, सब पर चर्चा करेंगे। यकीन मानिए इस वीडियो से आपको हर एक एग्जाम में एक ना एक प्रश्न जरूर देखने को मिलेंगे, तो आप पूरा वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत मजा आएगा और आपके लिए यह बहुत फायदेमंद होगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। हम सबसे पहले जो इस राज्य पर चर्चा करेंगे वो राज्य है हमारा हिमाचल प्रदेश। कौन सा राज्य? हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री, याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के रूप में किन्हें नियुक्त करा गया है, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री शिव प्रताप शुक्ला, आप याद रखेंगे साथ ही साथ, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री शिव प्रताप शुक्ला जी को नियुक्त करी गई है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल के रूप में, हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल के रूप में किन्हें? शिव प्रताप शुक्ला। ये हमारे शिव प्रताप शुक्ला हैं और ये हिमाचल प्रदेश का मैप है, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ला, यहाँ के मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सक्खू। हिमाचल प्रदेश के अभी मुख्यमंत्री कौन है? याद रखिएगा सुखविंदर सिंह सक्खू। राजधानी यहाँ की है शिमला, ग्रीष्मकालीन, और धर्मशाला शीतकालीन। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला ग्रीष्मकालीन और धर्मशाला शीतकालीन राजधानी है। हिमाचल प्रदेश के लोकसभा सीट पर चर्चा करें तो लोकसभा की सीट चार है। हिमाचल प्रदेश के जो विधानसभा की सीट है अड़सठ यानी कि अड़सठ है और राज्यसभा की सीट तीन है। और हिमाचल प्रदेश की स्थापना दिवस के बारे में बात करें तो याद रख लीजिएगा पच्चीस जनवरी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर हिमाचल प्रदेश के स्थापना दिवस आपसे अगर कोई पूछेगा तो आप कहेंगे पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर, पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर। मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सक्खू, राजधानी शिमला ग्रीष्मकालीन, धर्मशाला शीतकालीन। लोकसभा की सीट चार है, विधानसभा की सीट अड़सठ, राज्यसभा की सीट तीन। स्थापना दिवस की हमने बात करी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर। अगला जो राज्य है याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में भी नए राज्यपाल की नियुक्ति करी गई है। तो अरुणाचल प्रदेश में किन्हें नए राज्यपाल के रूप में नियुक्त करा गया है? तो याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश के जो राज्यपाल थे बीडी मिश्रा थे, और आपको पता होगा बीडी मिश्रा को लद्दाख का उपराज्यपाल नियुक्त कर दिया गया है। तो अरुणाचल प्रदेश में याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश के नए राज्यपाल के रूप में कैवल्य त्रिविक्रम पारानाइक साहब को यहां के राज्यपाल के रूप में नियुक्त करा गया है। लेफ्टिनेंट जनरल, ये हमारे लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम पारानाइक साहब, लेफ्टिनेंट याद रखिएगा लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य, बस आपको याद रखना है पारानाइक साहब, ठीक है। तो पारानाइक साहब जो है उन्हें अरुणाचल प्रदेश के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्त करा गया है। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के जो लोकसभा सीट है दो है, अरुणाचल प्रदेश में विधानसभा सीट साठ है और अरुणाचल प्रदेश में राज्यसभा की सीट एक है। अगर बात करें स्थापना दिवस की तो अरुणाचल प्रदेश की स्थापना दिवस दो फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी, ठीक है। फिर से याद कीजिए अरुणाचल प्रदेश के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्त करा गया है पारानाइक साहब को। उसके बाद याद करिए मुख्यमंत्री पेमा खांडू, राजधानी ईटानगर, अरुणाचल प्रदेश लोकसभा सीट दो, विधानसभा सीट 60, राज्यसभा सीट 1 और स्थापना दिवस है 2 फरवरी उन्नीस सौ सतासी। अगले राज्य पर चलते हैं। अगले राज्य में मणिपुर के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया है अनुसुईया उइके को। याद रखिएगा, अनुसुईया उइके जी को मणिपुर की नए राज्यपाल के रूप में नियुक्त करा गया है। आपको यह बताना है कि अनुसुईया उइके इससे पहले कहां की राज्यपाल थी, ठीक है, और इनको मणिपुर की नए राज्यपाल, मणिपुर की नए राज्यपाल के रूप में अनुसुईया उइके जी को यहां पर नियुक्त करा गया है। मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह, राजधानी इंफाल है। मणिपुर के लोकसभा सीट की बात करें तो 2 है, विधानसभा सीट 60 है और अगर राज्यसभा सीट की बात करें तो 1 है मणिपुर की। स्थापना दिवस 21 जनवरी 1972, ठीक है, 21 जनवरी 1972। तो आपको याद रखना है मणिपुर के नए राज्यपाल के रूप में अनुसुईया उइके, मुख्यमंत्री यहां के एन बीरेन सिंह है, राजधानी इंफाल है, लोकसभा सीट 2 है, विधानसभा सीट 60 है, राज्यसभा सीट 1 है और स्थापना दिवस 21 जनवरी 1972। अगले राज्य पर चलते हैं। अगला राज्य है छत्तीसगढ़ और छत्तीसगढ़ के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्ति हुई है विश्वभूषण हरिचंदन, ठीक है, विश्वभूषण हरिचंदन साहब को छत्तीसगढ़ के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्त करा गया है। विश्वभूषण हरिचंदन साहब को छत्तीसगढ़ के नए राज्यपाल के रूप में यहां पर विश्वभूषण हरिचंदन साहब के रूप में यहां पर नियुक्ति हुई है। छत्तीसगढ़ के सीएम हैं भूपेश बघेल। अगर बात करें छत्तीसगढ़ की राजधानी की तो रायपुर है, ठीक है। लोकसभा सीट छत्तीसगढ़ में 11 है, विधानसभा सीट 90 है और राज्यसभा सीट 5 है। लोकसभा 11, विधानसभा 90 और राज्यसभा की सीट 5 है। छत्तीसगढ़ का जो स्थापना दिवस है याद रखिएगा 1 नवंबर, छत्तीसगढ़ के स्थापना दिवस के बारे में याद रखिएगा 1 नवंबर 2000, छत्तीसगढ़ का स्थापना दिवस 1 नवंबर 2000, इतना आपको याद रखना है। अगला राज्य कौन सा है? तो अगला राज्य है आसाम और आसाम के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्ति करी गई है किनको? तो गुलाब चंद कटारिया। याद रखिएगा गुलाब चंद कटारिया और आसाम के नए मुख्य राज्यपाल के रूप में गुलाब चंद कटारिया की नियुक्ति यहां पर हुई है। गुलाब चंद कटारिया। अब आपसे यह पूछा जाएगा कि असम के नए राज्यपाल के रूप में किन्हें नियुक्त करा गया या फिर असम के राज्यपाल कौन है, तो आप कहेंगे गुलाब चंद कटारिया। ये देखिए गुलाब चंद कटारिया असम के मुख्यमंत्री हैं। श्री हेमंत बिस्वा शर्मा, राजधानी दिसपुर। अगर बात करें असम के लोकसभा सीट की तो असम की लोकसभा सीट 14 है, विधानसभा सीट यहां पर आपके 7 है। एक मिनट, राज्यसभा विधानसभा सीट यहां पर हो जाएगा 126 और राज्यसभा सीट हो जाएगा 7, ठीक है, ये उल्टा हो गया है, आप देख लीजिएगा। स्थापना दिवस इसके है 26 जनवरी 1950, ठीक है, 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950 असम का स्थापना दिवस है। अगले सवाल, अगला राज्य कौन सा है?
अगला राज्य है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्ति हुई है जस्टिस, याद रखिएगा जस्टिस एब एम अब्दुल नाजीर, ठीक है। जब जस्टिस एम अब्दुल नाजीर साहब को अरुणाचल प्रदेश आंध्र प्रदेश का नया राज्यपाल नियुक्त करा गया है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी। आंध्र प्रदेश की राजधानी पहले हैदराबाद थी, लेकिन तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के अलग होने के बाद आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती और तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद हो गई। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है। आंध्र प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश लोकसभा सीटों की संख्या 25 है, विधानसभा की सीटों की संख्या 175 है और राज्यसभा की सीटों की संख्या 11 है। अरुणाचल आंध्र प्रदेश के जो क्या बोलते हैं कि आंध्र प्रदेश की स्थापना दिवस 1 नवंबर 1956 और आपको पता होगा भाषाई आधार पर, लिंग्विस्टिक बेसिस पर आंध्र प्रदेश सबसे पहले राज्य पुनर्गठन जो हुआ था भाषाई आधार पर आंध्र प्रदेश का ही हुआ था। और याद रखिएगा स्थापना दिवस 1 नवंबर 1956 को। राज्यसभा सीट है 11, विधानसभा सीट 175, लोकसभा सीट है 25 और यहाँ के नए राज्यपाल जस्टिस एस अब्दुल नाजीर। अगला जो राज्य है वो है मेघालय। मेघालय के नए गवर्नर के रूप में नियुक्ति करी गई है फागू चौहान। और आपको पता होगा कि फागू चौहान यहां से पहले, मेघालय से पहले कहां की राज्यपाल थी, तो बहुत दिनों से ये बिहार की राज्यपाल थी, ठीक है। तो फागू चौहान बिहार के राज्यपाल और मेघालय, ठीक है, मेघालय के अभी नए राज्यपाल के रूप में नियुक्ति करी गई है फागू चौहान को। और याद रखिएगा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं कोनराड संगमा। मेघालय की राजधानी शिलोंग है, लोकसभा सीट यहाँ के दो, राज्यसभा विधानसभा सीट साठ है और राज्यसभा सीट एक। मेघालय के लोकसभा सीट दो, विधानसभा सीट साठ और राज्यसभा सीट एक है। और अगर बात करें यहाँ के स्थापना दिवस तो 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है, मेघालय का स्थापना दिवस 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर, याद रखिएगा 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। फिर से याद कीजिए, मेघालय के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्ति हुई है फागू चौहान की। मुख्यमंत्री है कोनराड संगमा, राजधानी शिलोंग, लोकसभा सीट दो है, विधानसभा सीट साठ है और राज्यसभा सीट एक है। यहाँ के स्थापना दिवस 21 जनवरी 1972। अगले राज्य पर चलते हैं। अगला राज्य है बिहार और बिहार में भी नए राज्यपाल की नियुक्ति हुई है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर साहब का, ठीक है। बिहार में नए राज्यपाल की नियुक्ति करी गई है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जी को। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, सब जानते होंगे, राजधानी पटना है, लोकसभा की सीट बिहार में चालीस है। अगर बात करें विधानसभा की तो 243 है और राज्यसभा की सीट बिहार से 16 है। याद रखिएगा लोकसभा की सीट 40, राज्यसभा की विधानसभा की सीट 243 और राज्यसभा की सीट 16 है। अगर बात करें राज बिहार के स्थापना दिवस तो 26 जनवरी 1950, ठीक है, 26 जनवरी 1950। अगले राज्य पर चलते हैं। अगला जो राज्य है हमारा वो है सिक्किम, ठीक है। सिक्किम में भी नए राज्यपाल की नियुक्ति हुई है। सिक्किम में नए राज्यपाल के रूप में नियुक्ति हुई है श्री पी एस, एक मिनट, यहां पर लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, ठीक है।
लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, याद रखिएगा सिक्किम के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्त हुए हैं लक्ष्मण प्रसाद आचार्य साहब, ठीक है। लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, ये है हमारे लक्ष्मण प्रसाद आचार्य सिक्किम के नए राज्यपाल। यहां पर जो मुख्यमंत्री हैं श्री पी एस गोले हैं। राजधानी है गैंगटोक। सिक्किम का लोकसभा सीट है एक, विधानसभा सीट है बत्तीस और राज्यसभा सीट है एक। याद रखिएगा सिक्किम के लोकसभा सीट एक, विधानसभा सीट बत्तीस और राज्यसभा सीट एक है। सिक्किम की स्थापना दिवस के बारे में बात करें तो 16 मई 1975, ठीक है, 16 मई 1975 को सिक्किम की स्थापना होती है। अगला राज्य है, अगला राज्य है झारखंड। और आपको पता होगा कि झारखंड में नए राज्यपाल के रूप में नियुक्ति हुई है सीपी कृष्ण राधा कृष्णन की, ठीक है, सीपी राधा कृष्णन झारखंड के नए राज्यपाल। और झारखंड के राज्यपाल थे कौन, आपको पता होगा कि रमेश बैस। और रमेश बैस को झारखंड से यहां से कहां पर स्थानांतरित कर दिया गया है, तो महाराष्ट्र में। तो झारखंड के नए राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, झारखंड के मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन साहब, राजधानी रांची है। झारखंड में लोकसभा सीट चौदह है। अगर बात करें यहां की विधानसभा सीटों की तो इक्यासी है और यहां की राज्यसभा सीट है छह। चौदह लोकसभा सीट, विधानसभा सीट इक्यासी है, राज्यसभा सीट छह है। और झारखंड की स्थापना दिवस आप सब लोग जानते होंगे पंद्रह नवंबर दो हज़ार, ठीक है, पंद्रह नवंबर दो हज़ार झारखंड की स्थापना दिवस। अगले राज्य पर चलते हैं। हमारा जो अगला राज्य है वो है महाराष्ट्र। और झारखंड से राज्यपाल को स्थानांतरित करके कहां पर स्थापित करा गया है, कहां पर नियुक्ति करी गई है, तो रमेश बैस जी को महाराष्ट्र में, ठीक है। तो नए राज्यपाल महाराष्ट्र के रमेश बैस साहब हैं, ठीक है, रमेश बैस। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं इस टाइम पर वो हैं आपके एकनाथ शिंदे, राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र का लोकसभा सीट अड़तालीस है, विधानसभा सीट 289 है और राज्यसभा सीट 19 है। याद कीजिएगा फिर से, महाराष्ट्र का लोकसभा सीट 48, विधानसभा सीट 289 और राज्यसभा सीट 19 है। यहाँ की स्थापना दिवस के बारे में बात करें तो एक मई 1960, एक मई 1960 महाराष्ट्र का स्थापना दिवस। नए राज्यपाल के रूप में नियुक्ति हुई है किसकी, तो रमेश बैस साहब की। अगले राज्य पर चलते हैं। अगला राज्य है नागालैंड। नागालैंड में भी नए राज्यपाल की नियुक्ति हुई है ला गणेशन। याद रखिएगा ला गणेशन साहब की नियुक्ति हुई है नए राज्यपाल के रूप में, कहां पर, नागालैंड में। नागालैंड के नए राज्यपाल की नियुक्ति हुई है ला गणेशन साहब की। आपसे पूछा जाएगा कि बताइए नागालैंड के राज्यपाल कौन है, तो आप बताएंगे ला गणेशन। राजा नागालैंड के नए राज्यपाल के रूप में किन्हें नियुक्त करा गया है, तो एल गणेशन, याद रखिएगा। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं नेफ्यू रियो को राजधानी है कोहिमा। नागालैंड की लोकसभा सीट एक है, विधानसभा सीट साठ है और राज्यसभा सीट एक है। लोकसभा सीट एक, विधानसभा सीट साठ और राज्यसभा सीट एक। नागालैंड की स्थापना दिवस पर चर्चा करें तो एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ, याद रखिएगा एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ नागालैंड की स्थापना दिवस। अगले सवाल पर चलते हैं। हमारा अगला राज्य है वो है गोवा। और गोवा में नए राज्यपाल के रूप में श्री पी एस श्रीधरन पिल्लई को नियुक्त करा गया है, ठीक है, याद रखिएगा श्री पी एस।
श्रीधरन पिल्लई, ठीक है, पिल्लई। और गोवा के नए राज्यपाल किन्हें नियुक्त करा गया है? तो श्री पी एस श्रीधरन पिल्लई। यहाँ के जो सीएम है, याद रखिएगा, प्रमोद सावंत हैं। राजधानी यहाँ की पणजी है, ठीक है, गोवा की राजधानी पणजी। लोकसभा सीट दो है, विधानसभा सीट 40 है और राज्यसभा सीट एक। याद रख लीजिएगा, गोवा की लोकसभा सीट के बारे में दो, विधानसभा सीट 40 और राज्यसभा सीट एक है। गोवा का स्थापना दिवस 30 मई उन्नीस सौ सतासी, 30 मई उन्नीस सौ सतासी। अगले राज्य पर चलते हैं। हमारा जो अगला राज्य नहीं बल्कि ये केंद्र शासित प्रदेश है और आपको पता होगा अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल रहे हैं आपके Shri B D Mishra, brigadier B D Mishra, लेकिन अरुणाचल प्रदेश से इन्हें लद्दाख में यहां पर स्थानांतरित कर दिया है उपराज्यपाल के रूप में। तो लद्दाख चूंकि एक केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटोरीज है, तो यहां पर राज्यपाल नहीं बल्कि उपराज्यपाल यानी कि लेफ्टिनेंट Governor एलजी होते हैं। तो लद्दाख के नए एलजी नियुक्त करे गए हैं किनको? तो बीडी मिश्रा को, ठीक है, याद रखिएगा बीडी मिश्रा साहब को लद्दाख के नए उपराज्यपाल के रूप में यहां पर बीडी मिश्रा साहब की नियुक्ति हुई है। लद्दाख को नए केंद्र शासित प्रदेश के रूप में जो इसकी स्थापना हुई है 31 अक्टूबर 2019 को, राजधानी है एक लेह, ठीक है। अब जो हमारा ये तो हम लोगों ने तेरह राज्यों को देख लिया जिसमें कि अलग-अलग राज्यों में जो राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में जो राज्यपालों की नियुक्ति करी गई है उसको लेकर के हमने चर्चा करा। साथ ही साथ उस राज्य के मुख्यमंत्री के बारे में, उस राज्य की कितनी लोकसभा सीट है, विधानसभा सीट, राज्यसभा सीट, स्थापना दिवस, सब पर हमने चर्चा किया है। एक बार इसे आप जरूर देखिएगा, आपको बहुत फायदा होगा। हर एक एग्जाम में यहां से प्रश्न देखने को मिलेंगे। और अभी ये एक लिस्ट है कि किस स्टेट में अभी कौन चीफ मिनिस्टर है और इनके Governor के नाम कौन है। तो ये पूरा लिस्ट अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप pariksha halt24*7 के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। तो यूनियन टेरिटोरीज और उसके बाद राज्यों के जो राज्यपाल और चीफ मिनिस्टर का ये पूरा लिस्ट है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजिएगा और अगर खराब लगा है तो ये भी बताइएगा कि किस इसमें जो है किस तरह से जो है इंप्रूव किया जा सकता है। तो लाइक आप जरूर कीजिएगा, अगर अच्छा लगा है तो शेयर कीजिएगा दोस्तों में, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले और रेगुलर तौर पर आप लोगों को एक क्वालिटी कंटेंट यहाँ से प्रोवाइड कराया जाए। हम अगर आप झारखंड में किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए जेएसएससी सीजीएल के लिए अलग से सारे क्लासेस जो है यहाँ पर रिन्यू करे जाएंगे। फिर उसके बाद आपको जेपीएससी के लिए भी क्लासेस यहां पर हम चलाएंगे। आगे बात करेंगे झारखंड दरोगा, तो हर एक एग्जामिनेशन का एक क्वालिटी कंटेंट हर एक सब्जेक्ट का आपको यहां पर प्रोवाइड कराया जाता है और कराया जाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों का सपोर्ट है तो जल्दी से शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।